इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। ADEL Kali Mur प्रदूषण को रासायनिक रूप से पोटेशियम क्लोराइड के रूप में भी जाना जाता है। इस ऊतक नमक उपाय का यूज होम्योपैथिक रूप से कई कंडीशंस, स्पेशली सर्दी और सूजन रिलेटेड कंडीशंस के लिए किया जाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। ए, यह सफ़ेद पपड़ी के साथ डैंड्रफ और साइनसाइटिस के रीजन होने वाले सिरदर्द को रोकने में हेल्प कर सकता है। दो, यह स्किन रिलेटेड चिंताओं और बच्चों के एक्जिमा और बहरेपन के शुरुआती चरणों के मैनेजमेंट में हेल्प कर सकता है। तीन, यह कान के दर्द से राहत दिला सकता है, खासकर वायुमंडलीय प्रेशर में चेंजेस के बाद। चार, यह सर्दी और गले में जमाव को रोकने में हेल्प कर सकता है। पाँच, यह थ्रेड वर्म इन्फेक्शन के मैनेजमेंट में हेल्प कर सकता है, जिसके रीजन गुदा में खुजली होती है और उल्टी के साथ भूख कम लगती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।